और कुल अधे लोग नहीं चालिसा के लुएंट उन से क्या इस एक लडर है अगर अगर जड़कर पढ़ तो इसका इस प्रॉब तो ब्राब करोगा अगर कोई लट चलेकर पढ़ रहे हो तो उसका निया में पूरी जिंदकी पढ़ते रहोगे तो भगवान की प्रक्ति नहीं है पर लक्ष लेकर पढ़ा है आसन से जिस भगवान की चालीसा पढ़ रहे है उसकी मूर्ती या उसका फोटो आपके सामने होना चाहिए एक घीका दिया अगर हन्मान चालीसा पढ़ रहे हो बहुत ज़्यादा परिशानी है तो हन्मान चालीसा का पढ़ करो तो तिली के तेल का दिया रहे हन्मान जी के सामने आसन विछा कर बहुत तकलीफ है तो तीन पाढ़ प्रती तिन करो और एक आसन से जितने समय नो बज़े अगर आप बेचते हो पाट करने तो नो बज़े ही बेचता है ग्यारा दिन तक प्रती दिन पीन पाट रोज करो एक पानी का लोटा कलश, तांबे का जल अर्था-तांबे का लोटा हो, इस तिल का लोटा हो बस जो सिख्का वो लोंग कलश में से निकालो, जल का अच्छमन करो, और जिस काम के लिए करा है वो जल उस प्रयोग में ले लो, उस प्रयोग किसी से बात करने जाना है तो जल भी कर जाएगा, कोई से हाथ मिलाना है तो वो सिख्का वो लोंग अपने हाथ मेरे, अपने साथ कोई वेपार नहीं चलता हो दिक्कत आ रही हो तो हनमान जी के दूसरे नंबर का भाई गतीमान का इसमर्ण करो हनमान जी के उल्टे पाउं का सिंदूर लाकर गतीमान का नाम लेकर स्वस्तिक बना दिया जाए वेपार वाली जगा पर तो वेपार अच्छा चलने लगता है मा अब है बय पर प्रसान का युदि अंड़ कर देख़न है नहीं देहा हां चोड लिए पाउं जोड़ लिया सब कोच घरीया नहीं दे रहा तो हनमान जी के माई रतिमान हरतीमान का नाम लीजिए पिपल के प्त्चे पर लाल सिंदूर से जो वहती पेशा एकर या उसका नाम को हो गई है बहुत कष्ट मैं जीवन चल रहा है और तकलीफ मैं जीवन चल रहा है तो पंचमुकी हनवान का एक शिव महापुराण का और इसकंद पुराण का एक बड़ा सुंदर मंत्र है उस मंत्र को आप सब एक परमर्शनात में बोलें ओम नमू हनुमते रुद्र अवता संगारनाय सर्व रोप हराय सर्व वशीकरनाय रामदूताय स्वाह बस इस मंत्र को हाथ में कली तिल लेकर एक जों लेकर और गूगल लेकर थोड़ा सा इसमें गाय का धी डालकर कंडे को या अग्मी को जलाकर इस मंत्र का 11 बार 21 बार जाब करकर अपनी कामना करकर छोड़ दीजिए केसा भी रोग हो, बिमारी हो पश्ट हो, धुख हो, तक्लिप हो 21 दिन के अंदर वो आनंद आना प्रारम पर देता है इस मंत्र, इस पंद प्राण का शिवा महा प्राण का यह मंत्र मूल पंचा, पंच मुक्षी हनमान यदि कोई काम के लिए जा रहे हो, कोई वेपार के लिए जा रहे हो, या नोकरी करने के लिए जा रहे हो कि सizon sah उस लाल चंदन को घिज कर उस लाल चंदन का लेपद करमान शंकर नहीं पाझा अगर कोई संकत भारी है और नहीं कड़ी है जैसे किसी नारी का गर्व नहीं थेर रहा तंद्रा साल हो गाई बीस साल हो गाई पच्छी साल जैसे इसने लिखा एक माता ने कि 18 साल की बेटी हो गई थी पर संतान में पुत्र नहीं तो उसने बाहु से कथा सुनी इसे आपके भ बाबा कर शंगार करना प्रारम करो एक बेल पत्री पर लाल चंदन दोनों पत्ती नीचे वाली जो नीचे की नीचे की जो दो पत्ती होती है इसे लाल चंदन और बीच वाली पत्ती पर पीला चंदन लगा कर बाबा के शिवलिंग को समर्पित करिये बाबा से प्राथना कर करता है बाबा को लेपन करकर फिर जल्चार समर्पित करता है निशित है उसकी गोदी मेरा देव अधिदेव महादेव जरूर पढ़ता है निशित है अधिशित है हम तो बेटी उसे इसका विवा नहीं हो रहा है पत्चिस साल तीस साल सब्सक्राइब करेगा तीन चार महिने में विवा पक्का करेगा यह लाल चंदन की मात्वता इशुत रोग बढ़ गया वेल पत्री के व्रक्ष के निचे लगाना प्रारम पर बाबा से विं करें रोग बार आकड़े के पत्ते की जो माला होती है यह माला कारी की सिर्धी के लिए होती है इसमें एक एक आकड़े के पत्ते पर सीता राम लिखा जाता है मात्र एक पत्ता इसा होता है जिस पत्ते पर सीता राम नहीं लिखा जाए एक सो आज पत्ते में से एक पत्ता ब आपकी मर्जी पड़े उस खाली पत्ते को कहीं पर भी बंग दीजिए और उस माला को अपनी कामना करकर श्री हनमान जी महाराज को समर्पित कर दीजिए माराज इसके लिए कोई तिथी, कोई दिन, कोई वार निश्चित नहीं है बस ये माला जब हनमान जी को चड़ जाए त जो भी इस वीडियो को लायक और चैनल को सबस्क्राइब करेगा, मैं कसम खाकर कहता हूँ, मैं उसके घर को पैसों से भर दूँगा